तो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अ Digital Blogger के करीब छः या सात साल पहले मैं एक स्टॉक ब्रोकिंग फर्म में वीपी मार्केटिंग था। ये टॉप स्टॉक ब्रोकिंग फर्म थी और आज भी अच्छे स्टॉक ब्रोकर्स में से आती है। अब वहाँ पे जब नई टीम आती है या कहीं पे भी कोई नई टीम आती है तो नए इनोवेशंस आते हैं, नए आइडियाज़ आते हैं। और मेरा एक आइडिया था हैकेथॉन का। उस हैकेथॉन में हमने करीब छः या आठ टेक टीम्स बुलाई थी अलग-अलग देश के अलग-अलग एरियाज से, और उन टेक टीम ने एक प्रॉब्लम को सॉल्व किया आठ घंटे के अंदर, और जो टीम जीती उनको हमने एक प्रोजेक्ट दिया। इस हैकेथॉन को करने में बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा, कुछ हमें भी सीखने को मिला और एक अच्छा टेक्नोलॉजी पार्टनर भी हमें मिला। उसी तरीके से SEBI under the leadership of Madhabi Puri Buch कुछ नया कर रही हैं। वो कर रहे हैं क्या? Ideathon. इस Ideathon में अलग-अलग लोग, अलग-अलग टीम्स आ सकती हैं और अपने आइडियाज़ बता सकती हैं कि किस तरीके से SEBI की कार्यशैली को, SEBI के कामों को या पूरी एक्सचेंज या पूरे पूरे इकोसिस्टम को, फाइनेंशियल मार्केट को इम्प्रूव किया जा सकता है, ऑप्टिमाइज़ किया जा सकता है। तो जो आपके आइडियाज़ हैं वो लेके आइए और अगर अच्छा लगा तो आप पाँच लाख रुपए तक कमा सकते हैं। और इस वीडियो में जानेंगे कि किस तरीके से आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कौन पार्टिसिपेट कर सकता है, क्या करना होगा और जीत गए तो क्या-क्या जीत सकते हैं, ये सब कुछ इस वीडियो में। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, SEBI ने आवाज़ लगाई है पूरी की पूरी स्टॉक मार्केट को, सारे मार्केट पार्टिसिपेंट्स को बुला लिया है, आवाज़ लगाई है NSE, BSE, CDSL, NSDL, MCX, NCDEX, K fintech, CAMS और लिंक इन टाइम, इन सबको आवाज़ लगाई और कहा है कि आओ let's do something together. Manthan करके इन्होंने Ideathon लॉन्च करने वाले हैं। एक्चुअली ये लॉन्च हो चुका है, सिर्फ अभी टीम आइडिएशन या नॉलेज शेयरिंग सेशंस होंगे। शुरुआत में बताया जाएगा कि किस तरीके से आपको पार्टिसिपेट करना है, लेकिन ये पहले है क्या ये जान लेते हैं। Ideathon में चार अलग-अलग वर्टिकल्स पे आप अपने आइडियाज़ प्रेजेंट कर सकते हैं। पाँच मिनट के वीडियो के अंदर आपको एज अ टीम या सिंगल इंडिविजुअल के रूप में आपको अपने आप को प्रेजेंट करना है, अपने आइडियाज़ को बताना है, थोड़ा बहुत एग्जीक्यूशन लेवल पे भी बताना है। वो चार पिलर्स पे आपको बताना है कि किस तरीके से स्टॉक मार्केट को फाइनेंशियली स्टेबल किया जा सकता है या किस तरह से रोबस्ट किया जा सकता है, किस तरह से एक प्रॉब्लम जो एज ऑफ now एक चैलेंज बनी हुई है उसको सॉल्व किया जा सकता है। और टॉप टेन एंट्रीज स्टैंड करेंगी चांस पाँच लाख रुपए जीतने का। अब ये चार पिलर्स क्या हैं? सबसे पहला पिलर है investor education, protection and ease of investing. किस तरह से एजुकेशन का इस्तेमाल करते हुए मार्केट में और स्पेशली रिटेल इन्वेस्टर्स में, ट्रेडर्स में अवेयरनेस क्रिएट की जा सकती है। सोशल मीडिया का किस तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है ताकि सोशल मीडिया का जो गलत इस्तेमाल होता है उससे कैसे बचा जाए, किस तरह से स्टॉक मार्केट के अलग जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो किस तरह से सिखाए जाए। इसके ऊपर हमने SEBI की सारथी ऐप के बारे में भी आपको एक वीडियो के थ्रू बताया हुआ है जो SEBI ने बता रखी है इन्वेस्टर एजुकेशन के ऊपर। लेकिन उसके बियॉन्ड क्या किया जा सकता है जिसमें इन्वेस्टर एजुकेशन को अलग-अलग माध्यम के साथ एक तरह से रिटेल ट्रेडर इन्वेस्टर के साथ जोड़ा जाए।
वहाँ पे आपके पास कोई अगर आइडिया है तो आप प्रस्तुत कर सकते हैं एक टीम का पार्ट बन के, या खुद भी एक टीम लेके आ सकते हैं, या खुद अकेले भी आ सकते हैं, और आपको SEBI को बताना है। दूसरा है सिक्योरिटीज़ मार्केट डेवलपमेंट। अब as per SEBI and as per us as well, किस तरह से स्टॉक मार्केट, किसी भी देश का स्टॉक मार्केट एक स्टॉक पूरी कंट्री की इकोनॉमी के बारे में काफ़ी अच्छी पिक्चर बयां करता है। अगर इकोनॉमी अच्छी चल रही है, स्टॉक मार्केट अच्छी चल रही है, एवरीबडी is happy. अगर एक भी एस्पेक्ट में गड़बड़ है तो पूरा का पूरा पॉपुलेशन में दिक्कत आ जाती है। अब इस पर्टिकुलर पिलर में किस तरह से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए सिक्योरिटी मार्केट को ज़्यादा स्टेबल किया जा सकता है। जो चैलेंजेस आते हैं, <laughs> एनएसई बंद हो गया, कोई ब्रोकर बंद हो गया, और वो भी किसी पर्टिकुलर टेक इशू के कारण, उसको किस तरह से सॉल्व किया जा सकता है, किस तरह से पहले से पता लगाया जा सकता है टेक्नोलॉजी के माध्यम से, वो बताइए। कमोडिटीज़ मार्केट फॉर एग्जांपल को कितनी ईजिली और कितना ज़्यादा ओपन अप किया जा सकता है, इन्वेस्टर्स के पास कैसे लाया जा सकता है। करेंसी मार्केट, जो ऐसी मार्केट्स हैं, फ्यूचर मार्केट्स, ऐसी मार्केट्स हैं जहाँ पे यूज़र का फुटप्रिंट कम है, वो ज़्यादा एक्सेसिबल कैसे किया जाए, उसके आइडियाज़ लेके आइए। तो यहाँ पे आएगा टेक का इस्तेमाल करके किस तरह से सॉल्यूशन दिया जा सकता है, ये आइडिया बताइए। फिर है मार्केट रेगुलेशन को लेके। अब देखिए, SEBI तो खुद मार्केट रेगुलेटर है, लेकिन SEBI को पता है as of now at least under Madhabi Puri Buch ji, ये तो लगता है कि उनको पता है कि कुछ ना कुछ खामियां हैं, इंप्रूव किया जा सकता है। फीडबैक बहुत इंपॉर्टेंट है, किस तरह से रेगुलेटरी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए करंट जो चैलेंज आते हैं उसको इम्प्रूव किया जा सकता है। जो लीड बैक एटीट्यूड कहीं ना कहीं दिखता है या स्लो प्रोसेसिंग दिखती है काम को लेके, या जो केसेस पड़े रहते हैं उनको लेके, उनको कैसे क्विकन अप किया जा सकता है, उन पे कैसे काम जल्दी किया जा सकता है, एक्शन जल्दी लिया जा सकता है, वहाँ पे भी टेक्नोलॉजी का कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है, इस पे आइडिया बताइए। फिर है इंटीग्रेशन विद फाइनेंशियल इकोसिस्टम। अब देखिए, यूज़र को ऑनबोर्ड कितनी ईजिली किया जा सकता है, किस तरह से उसमें अवेयरनेस जगाई जा सकती है, किस तरह से उसके जब वो मार्केट में आता है, शुरुआती कदम रखता है, तो उसका कैसे हाथ पकड़ के उसको मार्केट में धीरे धीरे लेके जाया जा सके ताकि वो अपना नुकसान करवा के वहीं से ना भाग जाए। ऐसी चीज़ों में जहाँ पे भी चैलेंज आते हैं, कैपिटल मार्केट को देख के जो हवा बना हुआ है, जो डर पैदा हुआ हुआ है, उसको लेके वो चीज़ें कैसे ठीक की जा सकती हैं, टेक्नोलॉजी और डिजिटल स्पेस को ऑफलाइन स्पेस के साथ कैसे इंटीग्रेट किया जाए, कैसे जोड़ा जाए इनको, वहाँ पे क्या आंसर हो सकता है, वहाँ पे क्या आइडिया हो सकते हैं, इस पे बताइए। तो ये चार पिलर्स पे दोस्तों जब एक तरह से पूरा सैलाब आएगा आइडियाज़ का, उसमें से जो कुछ बूंदें होंगी जो एक्चुअल में इम्प्लीमेंटेबल होंगी, वहाँ पे SEBI का फोकस है। वहाँ पे देख के इनको लगना है कि आगे चल के हम खुद तो डिसीजन ले ही रहे हैं, हमसे ज़्यादा या हमारे बराबर, थोड़ा सा कम भी मान लो, जो लोग ट्रेडर कम्युनिटी में हैं, इन्वेस्टर कम्युनिटी में हैं, मार्केट पार्टिसिपेंट्स हैं, या एक तरीके से मार्केट में हैं कुछ समय से, उनको भी पता है करंट गैप्स कहाँ हैं। नाउ इज़ द टाइम दोस्तों, यही समय है जहाँ पे आप यू कैन स्टेप अप, आ सकते हैं आगे एज ए टीम बन के, and then work out with SEBI and bring out your ideas. जब आप आइडियाज़ लेके आएंगे, कुछ सेलेक्ट होंगे और जो सेलेक्ट होंगे क्या पता बन जाए बात और एग्जीक्यूट हो जाए। देखिए इस पर आइडियाज़ अब रेगुलर मार्केट में जो भी आपको आइडियाज़ आते हैं या यार ये ऐप ऐसे होती, ये इशू ऐसे होता, इसको थोड़ा होलिस्टिकली सोचने का टाइम है। Margin for example intraday margin को लेके हमने कितनी बड़ी कैंपेन की थी, कितना बड़ा एक पेन पॉइंट है, दुखती रग है हम सबकी, वहाँ पे कैसे सोल्यूशन लेके आया जा सकता है, एक बीच का रास्ता कैसे निकाला जा सकता है। टेक्नोलॉजी को लेके ऐप में जब सर्वर बंद हो जाते हैं, एक्सचेंज नहीं चल रहा, फीड डिले आ रही है, ऑर्डर प्लेसमेंट नहीं हो रही, यहाँ पे कैसे किया जा सकता है। ब्रोकर की शिकायत लगा जा सकती है कि कस्टमर केयर के इनके फ़ोन नहीं उठाए जाते, इनसे अकाउंट खोलने के बाद कभी हेल्प नहीं करते ये लोग, वहाँ पे किस तरह से ब्रोकर कम्युनिटी को इम्प्रूव किया जा सकता है। ऐसे हज़ारों आइडियाज़ हो सकते हैं, हम सब के पास वो आइडियाज़ हैं। पॉइंट है वो आइडियाज़ एग्जीक्यूटिबल होने चाहिए, सही होने चाहिए, लॉजिकल होने चाहिए और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के अंडर होनी चाहिए। ये सब चीज़ें अगर होंगी तो it's a great time for us to bring out those ideas. देखो SEBI को किसने कहा नहीं है कि आप ये करके दिखाइए, किसी ने किसी ने ऐसे कोई फोर्स नहीं क्रिएट की है। This is something that's coming out on its own. तो let's try and trust this for a change and देखें कि क्या निकलता है। देखिए SEBI के खिलाफ मुझे खुद बहुत शिकायतें हैं, आपको तो पता ही है, इस चैनल पे तो वो शिकायतें आपके सामने टाइम टू टाइम हमने शेयर की ही हैं। अभी manthan sebi का जो इनिशिएटिव है उस पर पार्टिसिपेट कैसे करना है ये जान लीजिए। देखिए 30 मार्च को ये लॉन्च हो चुका है। चार नॉलेज शेयरिंग सेशन होंगे 9 अप्रैल, 23 अप्रैल, 30 मई और 7 मई को। 7 मई से 14 मई के बीच में आप एक तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। फोर्टीन्थ मई लास्ट डे है अप्लाई करने का एज अ टीम, और 30 मई तक आपको इवेल्यूएशन होगी आइडियाज़ की। इसमें पता लगेगा कि आपके आइडियाज़ सच में सही हैं या वाह माशाल्लाह हैं। और 7 जून को आपका रिजल्ट आ जाएगा टेंटेटिवली। इसमें थोड़ा डिले हो सकता है, SEBI है, बट 7 से 10 के बीच में रिजल्ट, 7 से 10 जून दो हज़ार बाईस, बाईस में रिजल्ट आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। और देखा जाएगा कि क्या ये सब कुछ पब्लिक होगा तो हम भी आपको बताएंगे manthan के ऊपर क्या चल रहा है, ये सब कुछ आपको अवगत करवाएंगे, वो हमारा काम है। मोस्ट लाइकली हम भी सोच रहे हैं एक टीम बनाएं छोटी सी और फिगर आउट करें कि किस तरह के आइडियाज़ हैं। Why don't you give it those ideas? आप भी वो आइडिया हमें दे सकते हैं कमेंट सेक्शन में, private support at a digital blogger पे मेल कर सकते हैं, आप इस नंबर पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। और अपने आइडियाज़ को फेंकिए, बिल्कुल थ्रो कीजिए और हम उठाएंगे, कैच करेंगे और जहाँ पे जो आइडियाज़ आएंगे उस पर अलग से आपके लिए वीडियो बनाएंगे और वेरीफाई करवाएंगे, लाइव भी आ जाएंगे। पॉइंट here is SEBI तक आइडिया पहुंचना चाहिए और आइडिया पहुंच गया और एग्जीक्यूट हो गया तो इससे बढ़िया क्या हो सकता है। आपको आइडिया सबमिट करने हैं पाँच मिनट से और उससे कम के वीडियो में, उसके बियॉन्ड नहीं जा सकते आप। और चेक क्या होगा? चेक ये होगा कि प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या है, क्या दिक्कत सॉल्व कर रहे हो आप, सॉल्यूशन क्या दे रहे हो, आपके यूज़ केसेस क्या है, मतलब कब कब ये चीज़ हुई, कहाँ कहाँ यूज़र को मुश्किल हुई, ये बताइए। इसमें डेटा रिक्वायरमेंट चाहिए कि अगर अलग अलग स्टेक होल्डर्स होंगे इसमें तो उनसे क्या डेटा की उम्मीद की जा सकती है। और फाइनली कोई एपीआई इंटीग्रेशन है, कोई अलग अलग सिस्टम्स को जोड़ना है, वो बताइए। तो बेसिकली थोड़ा सा टेक्निकल लेवल का, डिजिटल लेवल का सोल्यूशन या करंट लेवल पे जो इश्यूज चल रहे हैं, जो चैलेंजेस चल रहे हैं, उसका सोल्यूशन भी आप दे सकते हैं। चेक कैसे किया जाएगा? पांच चीज़ें यहाँ पे चेक की जाएंगी। थोड़ा डिटेल्ड वीडियो बन गया मुझे पता है, लेकिन देखिए इंपॉर्टेंट है तो मैं बता रहा हूँ। कंप्लीट होना चाहिए, वायबल होना चाहिए कि मतलब है, हो सकता है, फंक्शनल होना चाहिए, मतलब उसकी फंक्शनल रूपरेखा होनी चाहिए, ओरिजिनल होना चाहिए और इम्पैक्टफुल होना चाहिए। मतलब ये सब कर लिया और कोई इम्पैक्ट नहीं है तो फ़ायदा क्या। जो फर्स्ट प्राइज़ है वो है एक लाख रुपए का, सेकंड दो प्राइज़ है पचहत्तर हज़ार, seventy five thousand rupees, third prize है पचास हज़ार रुपये, ये तीन लोगों को मिलेंगे, सेकंड प्राइज़ दो लोगों को मिलेगा, फर्स्ट प्राइज़ एक को मिलेगा। और इसके अलावा चार लोगों को पच्चीस पच्चीस हज़ार, चार टीम्स को पच्चीस पच्चीस हज़ार ज्यूरी के रिकमेंडेशन के बेस पे मिलेंगे। अब इस इवेंट में रजिस्टर करने के लिए कोई Fees है? जी नहीं, फ्री है। कौन कौन कर सकता है? कोई भी कर सकता है, एज लॉन्ग एज आप सोलह साल के ज़्यादा हैं, आपकी उम्र सोलह साल से ऊपर होनी चाहिए, एक से लेके पाँच लोग टीम मेंबर्स बन चाहिए, बनने होने चाहिए, एक टीम लीडर होना चाहिए, सबमिशन करने का आइडिया, और चेंज नहीं कर सकते आप टीम लीडर को, एक बार कर सकते हैं। चलो इतना मान लेते हैं, SEBI ने कहा है। लैंग्वेज रिक्वायरमेंट्स क्या है? अंग्रेजी में बात करनी पड़ेगी दोस्तों, तो कोई दिक्कत नहीं है, अंग्रेजी सही है, we can talk in English, we can walk in English. Then participant की तरह भी कर सकते हैं, टीम की तरह भी आप कर सकते हैं, पांच लोगों के बियॉन्ड नहीं होनी चाहिए। इस ईमेल आईडी पे रीच आउट कर सकते हैं आप, ये मंथन जो करवा रहे हैं ऑर्गेनाइज, उनकी ईमेल आईडी है, तो अगर कोई दिक्कत आती है तो वहाँ पे आप पूछ सकते हैं। ये सब कुछ है SEBI के मंथन के बारे में। अगर कुछ डाउट्स आए, प्रॉब्लम्स आई, बताइएगा कमेंट्स में। अगर लगा कि you know manthan के बारे में पूछा जा रहा है तो हम एक वीडियो और आपके लिए ले आएंगे थोड़ा और डिटेल के साथ। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बाय।